नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel Har Sapna Kuch kehta hai। तो दोस्तों, आज हमारा विषय है अंगों के फड़कने को लेकर, और उसमें भी मेन जो पॉइंट है या टॉपिक है वो है हाथ का या हाथ की हथेली का फड़कना। यदि मैं एस्ट्रोलॉजिकली के अलावा मेडिकली बात करूं तो डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग जब भी कोई पर्टिकुलर एरिया की ब्लड सर्कुलेशन में कमी होती है तब भी आपके वह विशेष एरिया फड़कने लगता है, या कोई स्ट्रेन, कोई स्ट्रेस, दबाव ज़्यादा होता है उस जगह पे तो भी वहाँ पे फड़कन होती है। लेकिन भारतीय सामुद्रिक शास्त्र या जिसे आप सर्वांग शरीर ज्योतिष कहते हैं, उसके अकॉर्डिंग अंगों के फड़कने के भी विशेष शुभ व अशुभ प्रभाव होते हैं। और ऐसा बहुत सारे लोगों से फीडबैक के द्वारा भी ये पता चला है कि ऐसी चीज़ें होती हैं और हमारे भारतीय जनमानस में तो बहुत सारे लोग इन चीज़ों पर विश्वास करते हैं। तो यदि आपके, आप पुरुष हैं और आपके दाहिनी तरफ का हिस्सा फड़क रहा है और आपकी हथेली या आपका दाहिना हाथ फड़क रहा है तो बहुत शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि दाहिनी तरफ का जो हाथ फड़कता है तो किसी पुराने मित्र से मुलाकात, और यदि हथेली फड़क रही है तो धन प्राप्ति या धन आगमन की ओर संकेत देता है। लेकिन वहीं यदि आपका उल्टा हाथ या उल्टी हथेली फड़कती है तो इसे गुप्त शत्रु के सक्रिय होने, हानि होने या किसी पूर्व विवाद के बढ़ने की ओर संकेत देता है। लेकिन बाएं हाथ की जो फड़कन होती है वो कभी-कभी जो रोगी व्यक्ति हैं, आप पुरुष हो और यदि रोगी हैं तो आपके जल्द स्वास्थ्य लाभ की ओर भी संकेत करती है। लेकिन यदि आप स्त्री हैं तो यदि आपका बायां हाथ या हथेली फड़कती है तो ये आपके लिए शुभ होगा, किसी चीज़ की प्राप्ति हो सकती है। और यदि आपका दायां हिस्सा फड़कता है तो ये बहुत ज़्यादा शुभ नहीं होता है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी रोचक जानकारियों के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।